हेलो बच्चा बाड़ी, welcome back to my YouTube channel. आपके एग्जाम के पहले बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण बातें आप लोगों को बताना चाहता हूं जो कि बहुत ज्यादा आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा आपको कुछ चीजें, आपके कुछ डाउट्स है उसको क्लैरिफिकेशन दूंगा regarding your rough sheets, admit card and all of this stuff. तो इस वीडियो को लास्ट तक आपको देखना है और चैनल में तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, वीडियो को शेयर करना ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक, ताकि उनको भी पता चले कि कौन सी चीजें जिसका, कौन सी बातें हैं जिसका हम लोग को एग्जाम के पहले रखना होता है ध्यान। तो आपको एक एक करके सारी बातें बताऊंगा। तो पॉइंट नंबर वन में है, देखो, don't start new things now. अब बच्चे क्या सोचते हैं, एग्जाम के एक दिन पहले का समय है, हम लोग का कल एग्जाम है, फटाफट से यार ये वाला टॉपिक तो मैं किया नहीं हूँ, चल एक काम करते हैं, कोई मैराथन हो रहा होगा या कोई रिवीजन सीरीज हो रही होगी, ऊपर ऊपर से देख लेते हैं, कुछ क्वेश्चन आएगा तो बन जाएगा। बिल्कुल भी ये चीज मत करना। अभी इस पॉइंट ऑफ टाइम में आपको उन्हीं चीजों को बार बार रिवाइज करना है जो चीजें आपकी ऑलरेडी डन हो चुकी है, आपके उसके ऊपर क्वेश्चंस क्यों, क्योंकि भाई ऐसा तो सोच रहा है ना कि अगर मैं अभी इसका कुछ देख लूंगा, फास्ट ट्रैक टाइप का, मैराथन टाइप का देख लूंगा तो मेरे को चीजें बनने लग जाएगी, तो ऐसा नहीं है। वो थ्योरी चैप्टर नहीं है जो बनने लग जाएगा, न्यूमेरिकल चैप्टर होते हैं, न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स की बात कर रहा हूँ, नहीं बनते जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस ना करो। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सेकंड पॉइंट में यूटिलाइज रीडिंग टाइम वाइजली, इसमें आपको आरओएस टेक्निक यूज करना है, रीड ऑर्डर एंड स्टार्ट। यानी कि सिंपल शब्दों में जो आपका रीडिंग टाइम आपको मिला हुआ है उसमें आपको बिल्कुल भी एमसीक्यू और वन मार्कर वाले क्वेश्चन नहीं पढ़ने हैं, एकदम भी टाइम वेस्ट नहीं करना है उन क्वेश्चंस को पढ़ने के लिए। आपको सीधा जंप करना है सेक्शन नंबर सी में, ए बी को स्किप करते हुए सेक्शन नंबर सी, डी भी नहीं पढ़ना है क्योंकि डी आप कंपलसरी पोर्शन आपको करना ही है। ए और बी हम करके ही आएंगे, हमको पता है। हमको अब सीधा सेक्शन नंबर सी में एंटर करना है, तो सेक्शन नंबर सी का प्रत्येक क्वेश्चन आपको रीडिंग टाइम के अंतराल में देख लेना है और आपको रीड करने के बाद ऑर्डर सेट करना है। ऑर्डर मतलब कौन सा क्वेश्चन आप पहले सॉल्व करने वाले हो जिसमें आपको श्योरिटी है कि यार इस क्वेश्चन को तो मैं हंड्रेड परसेंट मार्क्स फेच कर लूंगा, तो ये क्वेश्चन पहले करूंगा, फिर ये क्वेश्चन, फिर ये क्वेश्चन। तो जो क्वेश्चन आपको अच्छे से बन रहे वो आपको पहले करना है। तो ऑर्डर डिसाइड करना है और देन स्टार्ट। तब तक आपका रीडिंग टाइम खत्म हो जाएगा, फिर आपको पेपर स्टार्ट करना है विद सेक्शन नंबर सी। तो सेक्शन सी आप पहले कंप्लीट करोगे, फिर सेक्शन डी कंप्लीट करोगे और विथ टाइम बजटिंग, आपको टाइम का बजट लेके चलना है। आप सेक्शन नंबर ए और बी में आओगे क्योंकि ए और बी एमसीक्यू वाला सेक्शन होने वाला है या थ्योरी वाला सेक्शन होने वाला है, उसके लिए आप टाइम बचा के चलना। मोटा मोटा मैं आपको बता दूं तीस से चालीस मिनट आपको लगेगा सेक्शन ए और बी मिला के, ए और बी को मिला के तीस से चालीस मिनट लगेगा सॉल्व करने में, तो वो आप कर लेना, ठीक है। सेक्शन ए और बी तो बिल्कुल नहीं स्किप कर सकते आप, बट वो आप लास्ट में सेक्शन सी को आपको प्रायोरिटी देनी है यहाँ पर। फिर है take care with your, take with yourself, आपको क्या क्या लेके जाना है अपने साथ, एडमिट कार्ड आपको लेके जाना है अपना, अपना आधार कार्ड का फोटोकॉपी ले जाना है और अगर इंस्टीट्यूट का आईडी कार्ड है तो वो आप लेके जा सकते हो। इसके अलावा एक ब्लैक पेन अपने साथ रख लेना रफ शीट में लिखने के लिए, ठीक है, ब्लैक पेन। और ऐसी पेन रखना जो कि भाई अच्छे से चलती है, क्या घसी घसने वाली चेन पेन चल रही है तो उसमें भी आपको बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट चीज है MCQ plus one marker will change the game. जैसा कि आपको पता है किसी भी चांस में आप ये चीज बियर नहीं कर सकते कि एमसीक्यू वन मार्कर को आप छोड़ के आ रहे हो, तो आपको उसको बाय टाइम बिफोर टाइम ही कंप्लीट कर लेना है। क्यों? क्योंकि ये आपका गेम चेंज कर सकता है। अगर पेपर का आपको मेजर पार्ट वो वाले सेक्शन का डाउटफुल लगता है तो उस सिचुएशन में ये आपको पास कराने का काम कर सकते हैं, ठीक है।
आपको सेंटर को रीच करना है वन आवर बिफोर एग्जाम, क्योंकि पहला दिन होगा एग्जाम का, आपको अपनी सीट ढूंढनी होगी, आपको अपनी जगह ढूंढनी होगी, आपको अपना देखना पड़ेगा कि मेरा माउस मॉनिटर सब चीज अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं, क्योंकि पिछले बार कुछ बच्चों का नहीं काम कर रहा था। तो उस सिचुएशन में आपको एग्जाम सेंटर पहुंच जाना है एक घंटे पहले, एटलीस्ट एक या डेढ़ घंटे पहले आप अपने एग्जाम सेंटर पहुंच जाओ। एटलीस्ट पहले दिन तो ये काम आप कर ही लेना, भले आपके घर से कितना भी वो दूर हो। मेरे को पता है ये बहुत बड़ा पेन है आपका कि आपका एग्जाम सेंटर आपसे, आपके घर से इतना दूर है जितना दूर अपन ट्रिप में जाते हैं, बट कोई बात नहीं, समझ जाओ ट्रिप ही में जा रहे हैं, ठीक है, पर आपको पहुंचना तो पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट है rough sheet is going to be provided by institute. आप सबको पता होगा कि रफ शीट इंस्टीट्यूट खुद ही प्रोवाइड करेंगे। और एक बहुत बड़ी यहाँ पर अनाउंसमेंट ये है कि रफ शीट इंस्टीट्यूट सबमिट तो करवा लेंगे, बट रफ शीट के बेसिस पे आपको स्टेप मार्किंग नहीं मिलने वाली है। स्टेप मार्किंग का मतलब यहाँ पर क्लैरिफाई कर दिया इंस्टीट्यूट ने कि स्टेप मार्किंग का मतलब है कि एक क्वेश्चन के जो चार पार्ट्स हैं तो उसमें अगर आपका पार्ट वन और पार्ट टू का आंसर आपने एग्जैक्टली सही दिया है बट पार्ट थ्री पार्ट फोर गलत दिया है, तो पार्ट थ्री और पार्ट फोर कट जाएगा, लेकिन पार्ट वन पार्ट टू में आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। तो स्टेप मार्किंग का मतलब यहाँ पर ये है, नहीं सिंपल शब्दों में यार तुमको फाइनल आंसर का ही मार्क्स मिलने वाला है। इसको स्टेप मार्किंग नहीं बोलते मेरी भाषा में। तो मेरी भाषा में स्टेप मार्किंग उसको बोलते हैं कि जब क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो तो उसके अंदर जो स्टेप्स कर रहे हो उसके आपको मार्क्स मिल रहे हो कि हाँ ये स्टेप सही है एक मार्क्स, ये स्टेप सही है एक मार्क्स। बट ऐसा यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर आपको फाइनल आंसर के मार्क्स मिलने वाले हैं और वही है स्टेप मार्किंग। तो आपके रफ शीट के बेसिस पर आपको कोई भी मार्क्स नहीं मिला है, तो जैसे चाहो वैसे रफ शीट में आप क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है, वो उस, उसको चेक नहीं किया जाएगा, एज सिंपल एज that, ठीक है। और फिर don't discuss paper with friend. तो बेसिकली होता क्या है, एग्जाम सेंटर से बाहर आने के बाद हमारे दोस्त यार होते हैं हमारे साथ में, तो हम उनके साथ पेपर डिस्कस करने बैठ जाते हैं कि यार तेरा कैसा गया, ये क्वेश्चन बना कि नहीं, ये वो ऐसा वैसा। तो ये बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि जनरली क्या होता है, जैसे मान लो आपको ऐसा भी लग रहा होगा आपका पेपर खराब गया है, लेट एज्यूम करते हैं कि आपको ऐसा लग रहा होगा आपका पेपर अच्छा नहीं गया, खराब गया है, तो फिर भी आप उसको स्किप करके नेक्स्ट पेपर के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना, बिकॉज आपको भी पता है ज्यादा टाइम होता नहीं है आपके पास, ठीक है। तो आपको next paper on, on a short period of time, एक दिन के अंदर सारी चीजें रिवाइज करनी होती है नेक्स्ट पेपर की। तो ऐसा टाइम वेस्ट करके अपना मूड खराब मत करना, क्योंकि मैं आपको खुद बता रहा हूँ मेरा पेपर का एक्सपीरियंस, मेरा कॉस्ट अकाउंटिंग का पेपर मेरे को ऐसा लगा था खराब गया है, और इस वजह से मैं थोड़ा सा लो लो फील कर रहा था, पेपर डिस्कस कर रहा था लोगों को कॉल कर करके। एट लास्ट कॉस्ट अकाउंटिंग में मेरी एग्जम्पशन थी और नेक्स्ट पेपर की वजह से यहाँ पर चीजें थोड़ी बहुत कॉम्प्रोमाइज हो जाती है, तो वो कॉम्प्रोमाइजेशन आपको नहीं करना है, as simple as that. Paper discuss मत करना, पेपर आपने दे दिया, अब इसके बाद भाई भगवान भरोसे क्या होता है क्या नहीं होता है, बट नेक्स्ट पेपर की आप इमीडिएटली अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दोगे। तो ये कुछ पॉइंट्स का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है जब आप पहली बार आप इंटरमीडिएट का एग्जाम अपीयर करने वाले हो, तो ये सब चीजों में आप गलती कर सकते हो। तो ये नॉर्मल बेटा बीकॉम या क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम नहीं है जहां पर चीजें वैसी ही चल रही होगी जैसे पहले चलती थी, नहीं, ये आपका इंटरमीडिएट लेवल का एग्जाम है, बहुत बड़ा एग्जाम है, फाउंडेशन से कंपेयर भी नहीं कर सकते अपन, तो इसलिए ये सब चीजों का ध्यान रखना। प्लस एग्जाम में जाने के पहले मम्मी पापा का आशीर्वाद आप लोगे, भगवान जी का आशीर्वाद आप लोगे, आप जिसको भी मानते हो आप उनका आशीर्वाद लोगे कि मेरा पेपर अच्छा जाए। और एग्जाम चालू होने के मतलब आपका रीडिंग टाइम चालू होने के पहले आप एक बार सबका फेस भी इमेजिन करोगे कि हाँ भाई मेरे मम्मी पापा साथ में है मेरे, या फिर जो भी गॉड्स को आप मानते हो वो आपके साथ में है, और आप अगर अपना हंड्रेड परसेंट दोगे वहां पर, अगर आप अपना पूरा बाहर निकाल के वहां पर रख दोगे तो फिर वो भी आपकी किस्मत साथ देगी और आपके साथ सारी चीजें पॉजिटिव होने वाली है। ओके बच्चा पार्टी, तो ये कुछ चीजें जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है।
मेरे तरफ से आप सभी को God bless you, take care और all the best for your exams. फोड़ के आना है गाइस, फोड़ के आना है, इतने टाइम की मेहनत थी, अब उसका निचोड़ निकालना है हमको बाहर। तो डेफिनेटली मेरे को भरोसा है आप लोगों के ऊपर कि आप लोग युद्ध भूमि में उच्च कोटि प्रदर्शन करने वाले, ठीक है। Yes, bye bye, God bless you, take care और all the best for your exams.